दोस्तों Charging Screen par apna photo kaise lagaye इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं। अगर आप अभी अपने मोबाइल को चार्ज में लगाने जाएंगे, जैसा कि आप यहां पर देख लीजिए, हमने अपने मोबाइल को चार्ज में लगाया तो कुछ इस प्रकार से आ रहा है। मतलब कि ये जो नॉर्मल सा एनिमेशन सभी मोबाइल में आता है वैसा ही यहाँ पर आ रहा है। कहीं पर भी दोस्तों हमारा photo नहीं देखने को मिलता। लेकिन दोस्तों अब आप अपने Charging Screen par अपना मनपसंद कोई भी photo लगा सकते हैं और उसे जब आप चाहें तब उसे चेंज भी कर सकते हैं। समझ रहे हो, इतनी कमाल की ट्रिक मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। आपके पास चाहे कोई भी मोबाइल हो, किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, आसानी से दोस्तों आप अपने मोबाइल में Charging Screen par photo लगा सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं यह कैसे पॉसिबल है, कैसे आप Charging Screen par apna photo लगाएंगे, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने मोबाइल में Charging Screen par apna photo लगा सकते हैं। यानी जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज करने जाएंगे तो जो आपका photo होगा वो आपके Charging Screen par दिखाई देगा। इससे दोस्तों चार्जिंग पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, उतना ही तेज आपका फ़ोन चार्ज होगा जितना पहले होता था, ठीक है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन आपका जो फ़ोन स्क्रीन है वो काफ़ी कमाल का लगेगा जब आपका photo दिखाई देगा। अभी करेंट टाइम में मैं यहाँ पर दिखा दूँ तो अभी यहाँ पर दोस्तों हमने कुछ भी मतलब कि सेटिंग वगैरह नहीं किया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। अभी ये नॉर्मल सा स्क्रीन है, तो आपके सामने ही दोस्तों मैं यहाँ पर मीन्स अपना जो Charging Screen है उस पर photo लगाकर दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया। अब आइए दोस्तों मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, जो मेन ट्रिक है, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन में ये एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। अब इस ऐप को कैसे आप डाउनलोड करेंगे वो सब मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, बस आप देखते जाइए लास्ट तक इस वीडियो को देखिए, ठीक है। पूरा अच्छे तरह आपको जो है समझ में आ जाएगा। अब इसे डाउनलोड करने के बाद आप क्या करेंगे, इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करेंगे तो इस प्रकार से आपको इसका एनिमेशन देखने को मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें सबसे पहला है क्रिएट इमेज, वेव सेटिंग और माय इमेजेस, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ पर क्रिएट इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अलाउ के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको डिस्प्ले का जो परमिशन होता है ना, यानी कि जो Charging Screen par आपका photo आएगा उसका परमिशन आपको यहाँ पर देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको उस एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है और यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है और यहाँ पर भी आपको इसे परमिशन दे देना है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो गैलरी और कैमरा दो ऑप्शन आता है, यानी कि आप कैमरे से डायरेक्ट photo क्लिक करके भी लगा सकते हैं या फिर आप अपने गैलरी में से photo चूज़ करके भी लगा सकते हैं। तो गैलरी में से photo लगाना चाहते हैं तो गैलरी के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन का जो गैलरी है इस प्रकार से ओपन हो जाता है। अब जो photo आप लगाना चाहते हैं उस photo को आप यहाँ पर इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। photo सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका वो photo क्रॉप करने को आ जाएगा। तो आप अपने हिसाब से जितना बड़ा photo रखना चाहते हैं, जितना आपको क्रॉप करना है, वो सब आप यहाँ पर कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है यस का बटन, इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका photo आ जाएगा, कुछ इस प्रकार का आपको यहाँ पर दिखाई देगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसे आपको सिंपली क्या करना है, सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यस के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ये बोल रहा है वेट अ सेकेंड, तो आपको वेट करना है, प्रोसेसिंग हो रहा है। अब दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर स्क्रीन देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों जो मेन पॉइंट है वो ये है कि जो photo है आप देखेंगे तो थोड़ा सा वाइट है, ब्लैक एंड वाइट है और यहाँ पर कलरफुल है। इसका मतलब ये है कि आपका जो मोबाइल है वो इतना अभी चार्ज हुआ है, इतना चार्ज होना बाकी, मतलब ये एक प्रकार से आपको शो होगा। इसका ये जो एनिमेशन है ये आप अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है आप इसे अपने हिसाब से कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, कम ज़्यादा जितना आपको रखना है आप यहाँ पर इसे अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसे मैं थोड़ा सा इतना कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर वेव लेंथ है, आप इसे बढ़ा सकते हैं अपने हिसाब से या फिर घटा सकते हैं, जो भी है उसे आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेट कर दीजिए, ठीक है। सेट करने के बाद आपको यहाँ पर यस का आइकॉन दिया है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है और ओके सेट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको बोला जाएगा सब कुछ कंप्लीट हो गया है, अब आप अपने मोबाइल को चार्ज से कनेक्ट कीजिए, ठीक है। तो चलिए अब हम अपने मोबाइल को एक बार चार्ज में लगाते हैं आपके सामने। जैसे दोस्तों आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगाएंगे, आप यहाँ पर देख लीजिए कुछ इस प्रकार से आपको ये photo देखने को मिलेगा। आधा यहाँ पर दोस्तों कलर में देखने को मिल रहा है क्योंकि इतना ही अभी हमारा मोबाइल चार्ज हुआ है 42% और इतना फुल चार्ज हो जाएगा तो पूरा जो है कलर में हमारा photo देखने को मिल जाएगा, समझ रहे हो। मतलब कि काफ़ी यूनिक लग रहा है ना। एक प्रकार से देखा जाए तो पहले एकदम नॉर्मल सी जो स्क्रीन आती थी वो सब हट जाएगी और एकदम मस्त मतलब कि आपको यहाँ पर स्क्रीन देखने को मिलेगा। जितना चार्ज होते जाएगा ना उतना आपका ये जो photo है ये कलरफुल होता जाएगा, समझ रहे हो। उतना जैसा आपका photo था नॉर्मल वैसा होता जाएगा और ये दिखने में भी अच्छा लग रहा है। यहाँ पर चार्जिंग परसेंटेज देखने को मिल रहा है, प्लग ऑन है मतलब कि चार्जिंग ऑन है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने मोबाइल के Charging Screen par अपना photo लगा सकते हैं। जब चाहिए दोस्तों तब आप इस photo को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया है, अगर photo चेंज करना चाहते हैं तो आपको वापस से क्या करना है, इसी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, ठीक है। अभी यहाँ से हम चार्ज से निकाल देते हैं। चलिए हम दोबारा से इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद इसे थोड़ा सा ये ओपन होने में टाइम लगता है और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो माय इमेजेस देखने को मिलेगा। जितना photo आपने यहाँ पर ऐड किया है वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और भी अगर आप photo ऐड करना चाहते हैं तो क्रिएट इमेज के ऊपर क्लिक करके गैलरी के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपकी और जो फोटोज़ है वो देखने को मिल जाएगा। उसे आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, इसे क्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है, जैसा आपको रखना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद आप यस के ऊपर क्लिक कर दो, आपका ये photo यहाँ पर आ जाएगा। सेव के ऊपर क्लिक करके यस कर देना है इसे भी, ठीक है, जैसे आपने लास्ट टाइम प्रोसेस किया था सेम टू सेम, ठीक है। उसके बाद आपको इसे भी यहाँ पर डन कर देना है अपने हिसाब से जो वेव की सेटिंग है। अब यहाँ पर दोबारा से दोस्तों हम अपने फ़ोन को चार्ज में लगाते हैं। अब आपको एक अलग photo देखने को मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, देख रहे हो।
इसी प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर अपना जितना भी फोटोज है उसे सेट कर सकते हैं। तो देखा दोस्तों आपने कितना इजी तरीके से हमने अपने Charging Screen par apna photo लगा दिया है। यहाँ पर माई इमेजेस में अब आप देखेंगे तो दो दो photo यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर अपना कितना भी photo लगा सकते हैं Charging Screen par, और जब भी आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे तो स्क्रीन पर आपका जो photo है वो आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं ये जो ऐप है इसे कैसे आप डाउनलोड करेंगे। तो इसे डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर ओपन कर लो। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको बैटरी Charging photo लिखकर सर्च करना है। रेड कलर में इसका आइकॉन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और काफ़ी लोगों ने इसे दोस्तों डाउनलोड किया है, आप देखेंगे पाँच लाख से ज़्यादा लोगों ने। तो प्ले स्टोर से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपने Charging Screen par apna photo लगा सकते हैं, जो कि एक यूनिक लगता है देखने में। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.